ये युद्ध कहां तक पाला जाए, ये द्वंद्व कहां तक टाला जाए, ये युद्ध कहां तक पाला जाए, ये द्वंद्व कहां तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहां तक भाला जाए, फेंक जहां तक भाला जाए। गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का आप सभी के अपने प्यारे ऑनलाइन चैनल Basic Siksha में। उम्मीद है कि आप बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ को अच्छे और एक स्मूथ तरीके से जी रहे होंगे। तो मैंने जैसा कि आप सभी लोगों के साथ प्रॉमिस किया था कि सीरीज में बने रहूंगा और आपको पूरी तरह से तैयार करके ही मैं आपको युद्ध में लाऊंगा। तो उस प्रॉमिस के हिसाब से अपने कोर्स को स्टार्ट करने से पहले आज हम लोग एक बार अपने फोर्थ इंपॉर्टेंट चीज जिसका नाम है टाइम टेबल, उसको हम लोग देखेंगे, ठीक है। और इस टाइम टेबल में मैं बेसिकली आपको एक चीज बता दे रहा हूं, ठीक है, एक रफ स्केच है। टाइम टेबल अगर आप बना रहे हैं कि मेरे पास ये टाइम टेबल है, मैं 10 से 12 पढ़ूंगा, ठीक है, फिर 1 घंटे 12 से 1 खाऊंगा, फिर 1 बजे से रात के 10 बजे तक पढ़ूंगा, फिर 10 से 11 खाऊंगा, फिर 11 बजे से 4 बजे तक पढ़ूंगा, फिर 4 से 9 सोऊंगा। ये जो है ना बकवास होती है, ठीक। इसलिए बकवास होती है क्योंकि टाइम टेबल ऐसा बना है जिससे आप फॉलो कर सके ना। आप डेली एक वर्कशीट बनाइए, मैं यही क्यों बोल रहा हूं कि वर्कशीट बनाइए, बताऊंगा कि कैसे वर्कशीट बनाइए, ठीक है। कुछ चीजों को सस्पेंस में रखना चाहिए, तो लास्ट तक बने रहिए। ये वर्कशीट क्या होती है आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं और आप इस युद्ध भूमि में अपने लिए तैयार रहिए। और सिलेबस के साथ साथ एक चीज याद रखिएगा जो आप लोगों को बताया जाता है, slow and steady wins the race, ठीक है, वो सरासर गलत है, ठीक। कौन जीतता है रेस? रेस वो जीतता है जो कंसिस्टेंट रहे। कछुए की तरह स्लो रहने की जरूरत नहीं है, खरगोश की तरह तेज रहिए, ठीक है। हर जगह देखते रहिए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, आपके जो सेंस है वो खुले रहने चाहिए। तो सर लोग ऐसा कहते हैं, बाबू लोगों को कहने दो, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। तो फॉलो क्या करना है सर? फॉलो हमें करना है, इससे हमको इसकी तेजी लेनी है और इससे हमको इसकी कंसिस्टेंसी लेनी है, ठीक है। तो हमारा मंत्र क्या है सर सक्सेस का, कि आप रेगुलर रहिए, ठीक, उसके साथ साथ आप फास्ट रहिए, हार्ड वर्किंग रहिए, ठीक है, तभी आप फिनिश लाइन तक पहुंच सकते हैं। सबसे पहले जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टाइम टेबल होता है वो ड्रॉपर्स के लिए ही होता है, और ड्रॉपर्स को ही मैं मद्देनजर ये टाइम टेबल लेके आया हूं, ठीक है। और यही टाइम टेबल मैं इकोनॉमिक पॉलिटिकल साइंस में भी लोगों को कहता हूं करने के लिए, बिकॉज ये बनाने में हमको जितना समय लगाना, अगर आप उसको इंप्लीमेंट करेंगे you are going to get the result very soon, ठीक। So let's see what's there in these Toppers best time table, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आपको एक दिन में कितना मिलेगा। एक दिन में सर हमको किसी भी तरह 24 घंटे मिलेंगे। बहुत बढ़िया, 24 घंटे मिलेंगे। हाँ सर, उस 24 घंटे में आपको देखिए जो जो काम कंफर्म है करना है उस काम को निकाल दीजिए। उस 24 घंटे में सर हमको क्या करना है, ड्रॉपर्स को 6 घंटे क्लास करनी है, ठीक है। 6 घंटे हमें क्या करनी है, क्लास करनी है। तो सर क्लास करेंगे तो सोएंगे भी तो, करेक्ट। उससे पहले 8 घंटे की स्लीपिंग आपको जरूरत है, ठीक। ड्रॉपर है, रिलैक्स रहिए, आपने तो पहले भी पढ़ा है ना, तो आपको अभी कंसिस्टेंट रिवीजन की जरूरत है, आपको माइंड वॉश करके आपके कॉन्सेप्ट क्लियर करने की जरूरत है, ठीक है। तो विदाउट हेडेक 8 घंटे प्रॉपर स्लीप लीजिए। अभी भी कितने घंटे आपके पास बचे हैं, 16 घंटे बचे हैं, ठीक है। उस 16 घंटे में क्या करना है, 6 घंटे की आप क्लासेस लीजिए, ठीक है। अगर आपके लेक्चर्स हो रहे हैं 6 घंटे की तो लीजिए। हम लोग वैसे प्रेफर नहीं करते हैं कि 10-10 घंटे के बच्चों को लोड दे दे लेक्चर्स देने के लिए, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होता है आपके लिए रिवीजन, ठीक है। उससे इंपॉर्टेंट कोई भी चीज नहीं होती है। तो थर्ड क्या है कि अगर आप 6 घंटे की क्लास नहीं हो रही है, 5 घंटे की क्लास हो रही है, आप 8 घंटे नहीं सो रहे हैं, आपके सोने की आदत 7 घंटे की है, 6 घंटे की है, तो बचा यहां से 1 घंटे और यहां से 1 घंटे, तो वो 1 घंटे 1 घंटे कहां जाएंगे, रिवीजन में, ठीक। जो भी आपके पास टाइम बच रहा है वो रिवीजन रखिए, और इसके साथ आप क्या रखिए, आप प्रैक्टिस सेट रखिए, ठीक है। आप प्रैक्टिस सेट रखिए कि जो भी आपको प्रैक्टिस करनी होगी, जो भी समय में आपको प्रैक्टिस करनी होगी, वो आपको कंटिन्यू हर एक चैप्टर का लगातार आपको करना है, ठीक है। पर डे कम से कम एक क्वेश्चन पेपर तो आपको सॉल्व करना ही करना है, ठीक है। जो हमारे वरदान फेज में है उनको पता है कि कैसे हम लोग चैप्टर जैसे ही कंप्लीट करते हैं, उन लोगों को मैक्सिमम वीकली टेस्ट में क्वेश्चंस जाते हैं, फिर आपके डीपीपी में क्वेश्चंस जाते हैं, टेस्ट सीरीज में जाते हैं, और उनके लिए तो सरप्राइज भी है आगे, ठीक। और भी क्वेश्चंस कैसे मिलेंगे, ठीक। पीवाईक्यूज में हमारे हैं, ऐप पे जाइए, पीवाईक्यू देखिए क्वेश्चंस कैसे हैं, ठीक। तो ये आपको करना है। उसके साथ साथ आपको 4 घंटे रिलैक्सेशन के चाहिए। वो रिलैक्सेशन क्या है, आप अपने आप में ईयरफोन लगाइए, गाना सुनिए, पीसफुल सॉन्ग सुनिए जिससे आपको शांति मिले, योगा मेडिटेशन कीजिए जिससे आपको शांति मिले। आपको शांति बास्केटबॉल खेल के मिल रही है, क्रिकेट खेल के मिल रही है, तो आप वो करिए, ठीक है, जिससे आप रिलैक्स फील करते हैं ना, वो कीजिए। कंटिन्यू आप 8 घंटे रिवीजन, 6 घंटे पढ़ाई, 14 घंटे नहीं ना करेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना होगा, बीच बीच में अपने आप, मेरा सिंपल फॉर्मूला है कि 2 घंटे पढ़ें, मन लगाकर 2 घंटे पढ़ें, 1 घंटे हम इंजॉय करेंगे, 1 घंटे हम बोले, उठे अपने टेबल से, फादर से बात कर लिए, मदर से बात कर लिए, भाई के साथ थोड़ा खेल लिए, और ये फोन लगा लिए, कीजिए इसको। 2 घंटे के बाद फिर आप जब बैठेंगे पढ़ने ना, तो एक फिर कंसंट्रेशन के साथ, उसी कंसंट्रेशन के साथ, उसी फ्रेशनेस के साथ आप पढ़ेंगे, ठीक। इसलिए मैं ये नहीं बता रहा हूं कि 10 बजे से पॉलिटिकल साइंस पढ़ेंगे, 11 बजे से Economics पढ़ेंगे, नहीं, जो आपको अच्छा लग रहा है वो आप पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन आपको पता है कि हमको 14 घंटे एक दिन में पढ़ने हैं तो वो 14 घंटे आपको पढ़ने हैं। आपको पता है कि हमको 12 घंटे एक दिन में पढ़ने हैं तो वो 12 घंटे एक दिन में पढ़ने हैं, ठीक है। उसके बाद आ गया रेगुलर जो क्लासेस कर रहे हैं, रेगुलर क्लासेस के लिए क्या है, 8 घंटे आपको स्कूल में देने। सर 6 ही घंटे का स्कूल होता है, नहीं, स्कूल जाने में, फ्रेश होने में, स्कूल से आने में, थोड़ा रिलैक्स करने में, सारे लेकर के हम लोग बोनस में 8 घंटे लेके चले हैं, तो सर 16 ही घंटा बचा। हाँ, आप लोगों को थोड़ा मेहनत ज्यादा करना पड़ता है स्कूल वाले बच्चों को, ठीक है। उनको क्या करना होगा, उनको जो है 7 घंटे के, के लिए सोना होगा। अगर 6 घंटे के लिए सो रहे हैं तो बहुत बढ़िया, लेकिन नहीं तो 7 घंटे 6 घंटे सोना है आपको, ठीक। उसके बाद 6 घंटे की आप क्लासेस कीजिए। वैसे आप लोगों के लिए भी 6 घंटे की क्लासेस ऑनलाइन नहीं होती हैं, ठीक। हम लोग कोशिश नहीं करते हैं कि 6 घंटे की ऑनलाइन क्लासेस में। देखिए बेसिकली क्या है, एक जीके जीएस हो गया, ठीक, एक आपका न्यूमेरिकल्स हो गया या फिर रीजनिंग की क्लास हो गई, ठीक, इसमें 2 क्लासेस हो जाती है, इसमें रीजनिंग की एक क्लास हो गई और 3 डोमेन हो गए। बेसिकली हम लोग 3 डोमेन स्टार्ट करने के फेवर में ही नहीं रहते हैं, हमारी टीम ही नहीं सोचती है कि 3 डोमेन स्टार्ट करें। क्यों? क्योंकि एक साथ जब तीन तीन डोमेन, 3 ये क्लास, 6 8 क्लास, 8 घंटे स्कूल में बच्चा पागल थोड़ी करना है, ठीक है। तो हमको तो सबका साथ सबका विकास लेके चलना है। तो एक दिन में 2 डोमेन, अगर क्लासेस तीनों चल रही हैं तो आपको करना ये मजबूरी है, वैसे नहीं तो 2 डोमेन सही है और 3 ये सही है, 5 क्लासेस करने रहते हैं, ठीक है। तो क्या है, फिर भी हम लोग बोनस में लेके चल रहे हैं 6 घंटे क्लासेस के लिए। तो स्कूल से आए उसके बाद 6 घंटे आपको क्लासेस करने हैं, और अगर कहीं से भी समय बच रहा है तो वो समय कहाँ जाना चाहिए, वो समय बाबू जाना चाहिए यहाँ रिवीजन पे, ठीक है। रिवीजन और प्रैक्टिस सेट जो होता है ना, जो रिवीजन में ही आता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू, ठीक है। आपको पता चलेगा कि इस रिवीजन का, इस प्रैक्टिस सेट को सॉल्व करने का महत्व क्या होता है, ठीक। तो इस हिसाब से आपको करना है। उसके बाद संडे के दिन क्या करें बताते हैं बाबू, लेकिन वर्कशीट डेली क्या होती है सर? आपको डेली एक चार्ट बनाना है, सुबह उठना है, आपको एक चार्ट बनाना है कि आज हमको ये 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 काम करना है, आज हमको एक प्रैक्टिस सेट देना है, उसके बाद आज हमको 6 क्लासेस करनी है, आज हमको Economics का एक चैप्टर पढ़ लेना है, आज हमको पॉलिटिकल साइंस का जो है क्या करना है, वीकली टेस्ट भी दे देना है, तो हमको क्या करना है, ये करना है। और रात के जब आप सोने जाएं तो उस कॉपी को अपने पास निकाल के रखिए, पॉकेट से निकालिए, जो बुकलेट है आपके पास छोटा सा मिलता है बुकलेट, उसको रखिए और देखिए इसमें से आप क्या क्या कर लिए। हाँ, एक प्रैक्टिस सेट दिए, 5 क्लास के यार 6 क्लास की जगह 5 क्लास किए, ओके, चैप्टर ये भी हो गया, ये हो गया। तो क्या हम सोने जा रहे हैं तो मेरे पास 1 घंटे का समय है, क्या मेरे पास समय है कि हम रिकॉर्डेड वीडियो देख सकते हैं? है तो उसी दिन कर लीजिए। और डेली वर्कशीट डेली का कंप्लीट होना चाहिए। ये डेली वर्कशीट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि डेली आपको पता रहना चाहिए आप क्या करने जा रहे हैं।
ठीक है, so it's very very important part. ठीक, उसके बाद संडे के दिन क्या करें सर? पहले तो बाबू तीन घंटा एंजॉय करो संडे, संडे मिला है, ठीक है, संडे हो या मंडे, रोज खाओ मंडे वाली कहानी मत रखिए। संडे आपको एक्स्ट्रा डे मिलता है। तो मैंने आपको कहा था जो पिछली क्लास में स्ट्रैटेजी में आया था कि always keep yourself fresh, so always try to keep yourself fresh. ठीक है, उसके साथ क्या है, आपको आठ घंटे सोने हैं। ठीक, संडे के दिन आठ घंटे सो सकते हैं यार, क्या ही उतना हमको टेंशन लेने की आवश्यकता है। ठीक है, so we can go for sleep of eight hours. उसके बाद क्या करना है, कम से कम आठ टेस्ट हम देंगे एक एक घंटे के। ठीक, चालीस चालीस मिनट के होते हैं, चालीस मिनट के क्वेश्चंस को आप तीस मिनट में भी कर सकते हैं अगर कोई वो चैप्टर अच्छे से आपने प्रिपेयर किया तो। उस हिसाब से क्या करना है, उस हिसाब से आपको चलना है चीजों को लेकर के। ठीक है, तो आठ घंटे का कम से कम टेस्ट, अगर मान लीजिए छह टेस्ट दे रहे हैं तो बाकी चीजें हमारे कहाँ जाएंगी, पांच घंटे का फुल लेंथ रिवीजन, पांच घंटे का फुल लेंथ रिवीजन, और कहीं इन तीनों एक्टिविटी में से एक घंटा काटिएगा और पांच घंटे को पांच एक छह घंटा का फुल लेंथ रिवीजन का मतलब है कोई भी तीन डोमेन के कम से कम एक से दो चैप्टर, क्योंकि एक वीक में दो चैप्टर कंप्लीट हो जाते हैं, उन दोनों चैप्टर के कंप्लीट रीडिंग बुक को करना है। मैंने कहा था ना कि मैक्सिमम आपके दस रीडिंग होने चाहिए, ये याद रखिएगा, मैक्सिमम टेन रीडिंग्स होने चाहिए आपके। और जब आप इस तरह से टाइम टेबल को फॉलो करेंगे तो आप, मैंने कहा था जो हमारी टैगलाइन है उसको आप फुलफिल कर, कर पाएंगे। आप एग्जाम हॉल में एकदम कॉन्फिडेंस के साथ बैठिएगा और कहिएगा वेलकम टू माय किंगडम। ठीक है, तो उस हिसाब से हम लोग आगे बढ़ेंगे। और आप लोगों को पता है कि हम लोग किस हिसाब से काम करते हैं, हम लोग बच्चों के साथ जुड़े रहते हैं। यूट्यूब पे तो आप लोगों के लिए वीडियो फ्री में आएंगे, लेकिन अगर कोई चाहते हैं कि वो हमसे one to one direct guidelines लें, हमारे साथ ऑफलाइन क्लासेस में जुड़ें, हमारे साथ ऑनलाइन बैचेस में जुड़ें, ठीक है, वहां पे कुछ चीजें अलग चलती हैं। ठीक है, हम लोग हर चीजें बच्चों के लिए नहीं अलग कर सकते। ठीक, वन टू वन गाइडेंस, अब यहाँ पे यूट्यूब में कैसे हम आप लोगों को वन, इतने बच्चे आ रहे हैं किसके साथ वन टू वन गाइडेंस करेंगे, ऑफलाइन में ये पॉसिबल है। वरदान बैच के हमारे जो वीडियोस हैं उनमें वो पॉसिबल है, जो बैचेस हैं उनमें वो पॉसिबल है, और हमारी जो सक्सेस है वो आपके वजह से ही है। ठीक है, तो अगर आप हमारे बैचेस में जुड़ना चाह रहे हैं, ऑफलाइन क्लासेस में जुड़ना चाह रहे हैं, तो रजिस्ट्रेशन ऑन है। इस नंबर पे आप मैसेज कीजिए, कॉल कीजिए, टेक्स्ट कीजिए, and you will get involve and registered in our team. आप भी हमारे इस टीम का, इस पचहत्तर दिन चैलेंज का हिस्सा बन जाएंगे। ठीक है, तो अगर जिसकी भी इच्छा हो वो कर सकता है, अदरवाइज आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद है कि ये भी सेशन आपके लिए बढ़िया लगा होगा। नेक्स्ट दो आपके जो लेक्चर्स आएंगे वो क्या आएंगे, नोट मेकिंग आएगा और CUET वर्सेस बोर्ड्स जो बैटल हमेशा टफ फाइट चलती रहती है उसको हम लोग कवर करेंगे। तो उम्मीद है ये सेशन आपको बढ़िया लगा होगा, अच्छा लगा होगा। तो इसी तरह हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना ध्यान रखिए, माता पिता का ध्यान रखिए। Will see you in the next class. Thank you so much.